रजपुरा थाना क्षेत्र के सिलापरी गांव की पुलिया के पास से दो व्यक्तियों के कब्जे से 12 किलो गांजा जब्त करने में रजपुरा पुलिस ने सफलता प्राप्त की और आरोपियों के पास से 12 किलो गांजा और चौबीस हजार नगद रुपए भी जब्त किए। थाना प्रभारी राजीव पुरोहित ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर सिलापरी के पुलिया के पास दो संदिग्ध आरोपी शिबू उर्फ सोमनाथ पटनायक, निहार रंजन पटनायक जिला संबलपुर उड़ीसा के रहने वाले हैं, जिनकी सूचना के आधार पर संबलपुर से थोक मात्रा में गांजा लेकर बाया कटनी सिमरिया होते हुए सिलापरी के पास पहुंचने पर पकड़े गए हैं। आरोपियों के पास 12 किलो गांजे के साथ अतिरिक्त में चौबीस हजार नगद भी जब्त किए हैं। पैसों के बारे में पूछने पर आरोपियों द्वारा चंदना ग्राम में रहने वाले राहुल राजा को चौबीस हजार में दो किलो गांजा बेचा है, जिसके रुपए हैं। इस आधार पर राहुल राजा निवासी चंदना को भी आरोपी बनाया है, जिसकी तलाश की जा रही है और अभी तक गिरफ्त में नहीं आया है। हटा से भूपेंद्र श्रीवास्तव की रिपोर्ट।